Good afternoon everyone. आज का जो ये वीडियो है छोटा सा, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि पीटीई में रीडिंग जो मॉड्यूल है उसमें कैसे आप टाइम को मैनेज करके चल सकते हैं। सो, पीटीई का जो एग्जाम है इसमें रीडिंग नो डाउट एक बहुत बड़ी समस्या है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है वो इसी में परेशान रहते हैं। रीडिंग अक्सर एक ऐसा पार्ट होता है जिससे स्टूडेंट या तो बचते हुए नजर आते हैं और या फिर अगर वो अटेम्प्ट भी करते हैं तो उसमें कुछ खास अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते। और ये जो पूरी स्ट्रेस है रीडिंग में ना अच्छा परफॉर्म कर पाने का, ये स्ट्रेस आपका डबल हो जाता है जब आपको ये दिखता है कि आपके सामने जो समय है जो बचा हुआ वो बहुत कम बचा है और क्वेश्चन आपके सामने अभी काफी पड़े हैं। हमारे पढ़ाए हुए काफी सारे स्टूडेंट्स के सामने ये अक्सर ये दिक्कत आती है, बहुत बार ये पहले भी हुआ और अभी भी हो रहा है कि बच्चे अक्सर हमें कंप्लेंट करते हैं कि सर रीडिंग में बाकी सब तो ठीक है, मैं कर तो लेता, लेकिन समय मेरे पास इतना कम था कि मैं पूरा अपना एग्जाम ही कंप्लीट नहीं कर पाया। तो इसमें जो बहुत बड़ा एक रीजन है वो है पुअर time management का, जो कि मेरे ख्याल से अक्सर वजह बनता है कि बच्चे अक्सर रीडिंग में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। बहुत बार बच्चों को ये सिखाया जाता है कि रीड अलाउड से ही आपका जो सारा स्कोर है, रीडिंग में जितना भी स्कोर आपको मिलना है वो सारा का सारा आपका रीड अलाउड से आ जाएगा, तो आपको रीडिंग के लिए अलग से कोई एफर्ट देने की जरूरत नहीं है, जो कि पार्शली काफी कहा जा सकता है कि ठीक भी है। बट रीड अलाउड, अकेले रीड अलाउड के दम पे आप ये कहें कि रीडिंग पार हो जाएगी, तो दिस इज, ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसको बहुत ज्यादा एग्जैजरेट कर रखा है। मतलब ऐसा इम्पॉसिबल है कि सिर्फ रीड अलाउड से आपका स्कोर जो है वो रीडिंग में सफिशिएंट हो जाएगा या पार कर जाएँगे। मोस्ट स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट 50 मार्क्स होती है इन पीटीई, या फिर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनकी रिक्वायरमेंट मेरे ख्याल से 58 है, नर्सिंग वाले कुछ होंगे जो 65 करना चाहते हैं। तो ये जो रिक्वायरमेंट्स हैं, इन तीनों रिक्वायरमेंट्स के लिए अगर आप मिनिमम बात करें, 50 के लिए भी अगर अपने बात करें, तो मेरे ख्याल से रीड अलाउड का कंट्रीब्यूशन इतना ज्यादा नहीं है कि अकेला रीड अलाउड और साथ में आप कह दें कि कुछ सपोर्ट इसमें हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड से मिल जाएगी और कुछ सपोर्ट इसमें हाईलाइट करेक्ट समरी से, और आपका पार नहीं होगा। इस तरह से आपको रीडिंग से जूझना ही पड़ेगा। ऑक्सफोर्ड में रीडिंग के लिए हम अलग से कुछ मेथड्स भी सिखाते हैं, पैटर्न भी सिखाते हैं। जैसे री ऑर्डर पैराग्राफ के लिए एक मेथड जो हम सिखाते हैं that is P H D method. ये जो बच्चे ऑक्सफोर्ड में पढ़ते हैं वो अच्छे से इससे एग्री करेंगे, समझते हैं इस मेथड को। इसमें हम पैरामाउंट नंबर को ढूंढते हैं, फिर हिंट ढूंढते हैं। री ऑर्डर में हिंट लिखी होती है, उनमें से हमें जैसे 10 हिंट है उनमें से हमें 2 या 3 हिंट ही चाहिए होती है, ज्यादा नहीं। और डी का मतलब होता है डू द मैथमेटिक्स, थोड़ा सा कैलकुलेशन करके हम हर बार ही अपना परफेक्ट आंसर देते हैं। इसी तरह से reading fill in the blank है, तो reading fill in the blank में भी हमने मेथड्स बना रखे हैं, ग्रामर बेस्ड पूरी अप्रोच है। बट ये सब चीजें तब हो पाएँगी अगर आप अच्छे से टाइम अपना मैनेज करके चलेंगे।
तो एक बार थोड़ा सा आज का जो कारण, आज की जो क्लास है या आज का जो वीडियो है, ये सारा का सारा केवल time management के ऊपर। आज अपने कुछ और रीडिंग में कुछ मैं डिस्कशन नहीं करूँगा ज्यादा, उसके लिए अलग से कोई वीडियो डेडिकेटेड हर एक चीज की अपने बना देंगे। अभी अगर बात करें तो time management में सबसे पहला पॉइंट ये है कि किस सेक्शन में कितना कितने क्वेश्चंस आते हैं, पहले ये समझते हैं। तो reading and writing fill in the blank सात, छह से सात या सात आठ क्वेश्चन लगभग मान के चलिए, एक क्वेश्चन इसका आता है, तीन क्वेश्चन, दो या तीन क्वेश्चन इसके आते हैं reorder paragraph. Reading fill in the blank के भी चार पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं और एक क्वेश्चन आता है लास्ट में एमसीक्यू सिंगल आंसर का। तो ये कैलकुलेशन रहती है। कुल मिला के अगर आप इनका कैलकुलेशन करेंगे तो पंद्रह के आसपास, पंद्रह या सोलह क्वेश्चन आपके पास आते हैं, पंद्रह से सोलह क्वेश्चंस इन टोटल आपको मिलते हैं। अब पंद्रह से सोलह क्वेश्चंस को करने के लिए जो टाइम आपको दिया जाता है पियर्सन की तरफ से, that is around thirty minutes के आसपास। ये बात आपको हर टीचर भी बताते हैं, तीस से बत्तीस मिनट का टाइम आपको दिया जाता है। ये पैटर्न चेंज होने के बाद का मैं बता रहा हूँ, सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को पैटर्न चेंज हुआ था, उसके बाद ये सारा खेल इस तरह से बदला। अब तीस बत्तीस मिनट का टाइम मिलता है। शुरू शुरू में ये टाइम मोर देन इनफ लगता है, एक क्वेश्चन के लिए आराम से दो मिनट का समय है तो बड़ा आसानी से हर बच्चा इसको पार कर सकता है। ऐसा लगता है कि ये क्वाइट अचीवेबल लगता है। लेकिन जैसे ही आप ये पहला डब्बा पार करते हैं, पहला डब्बा मतलब ये जो सेक्शन है, ये जो फर्स्ट सेक्शन सबसे ऊपर वाला, this is reading and writing fill in the blank, इस सेक्शन को जैसे आप पार करते हैं तो कैलकुलेशन हाथों से निकलती हुई नजर आती है। अब ऐसे में जो समझदार बच्चे हैं वो तो मौका संभाल लेते हैं और वो अपना पेपर उस हिसाब से अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर देते हैं कि उनको ज्यादा दिक्कत ना आए और वो अपना जो पूरा क्वेश्चन है सारे के सारे वो अटेम्प्ट कर ले, अच्छे से कंफर्टेबली अटेम्प्ट कर ले। और जो अनपढ़ हैं, अनपढ़ मतलब जो कम समझ वाले हैं या जिन्होंने कम प्रैक्टिस टेस्ट दिए हैं या जिन्होंने अच्छे से प्रैक्टिस नहीं की या जिनको ये मेथड नहीं पता जो मैं अभी सिखा रहा हूँ, तो वो बच्चे अक्सर इसमें मैंने देखा कि वो स्ट्रगल करते हुए नजर आते हैं। स्ट्रगल कैसे कर रहे हैं? क्योंकि इन बच्चों को पता नहीं है कि टाइम कैसे मैनेज करना है। और ये बच्चे एक्चुअली में जागते तब जाके हैं जब इनके सामने कैलकुलेशन कुछ ऐसी बचती है कि छह क्वेश्चंस या सात क्वेश्चंस अभी पढ़े हैं और करने के लिए इनके पास जो टाइम है वो बचा है लगभग आठ मिनट का टाइम बचा है। सो, पहली बात तो ये कि अगर आपके साथ कभी ऐसी कंडीशन आ जाए कि छह क्वेश्चन और सात मिनट है या आठ, सात क्वेश्चन आठ मिनट है, <clears throat> तो पहली बात तो ये कि खेल अभी खराब हो चुका है, अब कुछ ज्यादा आप कर नहीं सकते। अगर फिर भी ऐसी नौबत आए तो मैं ये रेकमेंड करता हूँ कि आप सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर कर लेना। मतलब ऐसा ना हो कि आप क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन आपने अच्छे से किए, बाकी को आपने अटेम्प्ट नहीं किया। जल्दी से पढ़ो, क्योंकि reading fill in the blank वैसे भी एक बार पढ़ के आपको अगर होना हुआ तो ठीक ठाक आप कर लेंगे इसमें। एमसीक्यू सिंगल आंसर में भी सेम है, इसमें तो तुक्का भी मार सकते हैं, गैस कर सकते हैं आप। तो reading fill in the blank के क्वेश्चन को थोड़ा सा क्विकली पढ़ के भी आप आंसर करें तो मोस्ट लाइकली आप उसमें से चार में से दो या तीन या कुछ केसेस में चार में से एक भी होगा मे बी, तो आप इतने आंसर अपने ठीक कर सकते हैं। So instead of focusing on one और टू क्वेश्चंस, आप ये सोचें कि मैं अच्छा जो आठ मिनट है उसमें दो क्वेश्चन ढंग से कर लूं और लास्ट में छह मिनट में सब में, दो मिनट में सॉरी लास्ट में सब में तुक्का मार दूँगा, तो ये अच्छी अप्रोच नहीं है। उससे बेहतर है कि आप आठ मिनट को बराबर बराबर बांट दें जितने भी reading fill in the blank के क्वेश्चन हैं।
तो अभी मैं उसके बारे में थोड़ा आपको सिखाऊँगा कि क्या करना है, कैसे करना है। time management के बारे में बात करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो लेसन है time management के लिए वो ये है कि time management कैसे काम करता है। वो ऐसे काम करता है कि आपको सबसे पहले तो ये नौबत नहीं आने देनी कि आपको अब चुनना पड़ रहा है कि मैं सारे क्वेश्चन पे बराबर फोकस करूँ या किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पे फोकस करूँ। मैं एक एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए एक ट्रेन को यहाँ से प्लेस ए से प्लेस बी तक पहुँचना है और ट्रेन को रास्ते में ये पूरा जो यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है इसको ट्रैवल करने में मान लीजिए आठ घंटे का समय लगता है, एट आवर्स लगते हैं। एक एग्जांपल, रैंडम एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए इस ट्रेन के रास्ते में कोई भी स्टेशन नहीं आता, ये ट्रेन पहाड़ों से निकलती है, एक जगह से दूसरी जगह पे जाती है और जो ड्राइवर है वो बिल्कुल पायलट है जो बिल्कुल उसको नहीं पता टाइम का, उसको कुछ खास अंदाजा नहीं है। जब ये ट्रेन अपने जो डेस्टिनेशन थी उससे लगभग तीस किलोमीटर पहले थी या लगभग इतना समय था कि आधा घंटे में वो पहुँच सकती थी, तो पायलट को ये कहीं से पता चला कि वो ऑलरेडी दो से तीन घंटे लेट हो चुका है। अब वो तीस मिनट में पहुँच जाएगा, तो वो मैक्सिमम करके भी तीस मिनट को कितने समय कम कर देगा, पंद्रह मिनट हो सकता है कम कर लिया, या दस मिनट कम कर लेगा, फिर भी वो ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है। अब जो मैं समझाना चाहता हूँ, इस पायलट ने गलती ये कर दी कि इसने बीच में ये जो प्लेसेस थे यहाँ पे अगर ये अपना टाइम चेक करता रहता तो शायद ये बेहतर पहुँचता। मान लीजिए इसी ट्रेन को अलग अलग स्टेशन पर हर जगह पे जब ये ट्रेन लेके जा रहा था पायलट, तो ट्रेन को हर जगह पे बताया जा रहा था, पायलट को बताया जा रहा था कि आप जैसे पहले स्टेशन पे पहुँचा तो पायलट को पता चला कि ये ट्वेंटी मिनट्स लेट है। अभी इसके पास अभी बहुत समय है, सात घंटे का समय था, सात घंटे में से ट्वेंटी मिनट कम करना कोई बड़ी बात नहीं है, ये आराम से कर सकता था। इसने थोड़ा सा स्पीड बढ़ाया, अगले स्टेशन पे पता चला कि आप पाँच मिनट लेट हैं, तो इसको पता चला कि मैंने पंद्रह मिनट तो कवर कर दिए, अब केवल पाँच मिनट और हैं जो मुझे कवर करने। तो इसने आगे थोड़ा और स्पीड अप किया, अगले स्टेशन पे पहुँचा तो इसको पता चला यहाँ पे कि ये पाँच मिनट पहले आ गए, तो इसको पता चल जाएगा कि मैंने जो डिस्टेंस थी जो पीछे चल रहा था मैं मैंने इसको कवर कर दिया। मेरे ख्याल से आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ कि आपको बार बार ये चेक करना पड़ेगा। जैसे मैं एक मैप खोल रखा है कि एक ट्रेन यहाँ से यहाँ तक जा रही है, अगर ट्रेन हर जगह पे पहुंचकर ये चेक करे पायलट कि वो क्या समय पर जा रहा है या नहीं जा रहा, तो मेरे ख्याल से वो ज्यादा बेहतर समझ पाएगा कि वो समय से आगे है या समय से पीछे है। बच्चे अक्सर अपनी रीडिंग में जो एक गलती करते हैं, जो मैंने देखा है हर बार, वो ये करते हैं कि बच्चे जब अपना पेपर स्टार्ट करते हैं एक बार तभी टाइम देखते हैं, उसके बाद वो टाइम तब देखते हैं जब खेल बहुत बिगड़ चुका होता है। मतलब ये वाली कैलकुलेशन जब बन जाती है कि छह क्वेश्चन है और आठ मिनट है, तो तब तक बहुत देर हो चुकी है, अब कुछ खास आपके पास है नहीं करने के लिए। तो मैं आपको आज एक ऐसा मेथड देने वाला हूँ जिसमें आप अपने टाइम को थोड़ा सा मैनेज भी कर पाएँगे, आप प्रॉपर टाइम भी दे पाएँगे हर एक क्वेश्चन के ऊपर। और ये मेथड मेरे लिए भी और बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स के लिए भी ये मेथड बहुत अच्छे से काम करता है। आप इस मेथड को अपने किसी भी प्रैक्टिस टेस्ट पे इंप्लीमेंट करें और आप जब तक आपने इसको तीन चार बार इंप्लीमेंट नहीं कर दिया तब तक आप रियल एग्जाम में भी नहीं कर पाएँगे, ये मैं आपसे अभी प्रॉमिस कर दूँ। तो मेक श्योर कि आप इस मेथड को खुद इम्प्लीमेंट करें पहले, कम से कम तीन, चार, पाँच प्रैक्टिस टेस्ट ऐसे करें, सेक्शन वाइज टेस्ट करें रीडिंग के, जिसमें आप इनको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इस मेथड को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो ये मेथड करता क्या है, आइए इसको थोड़ा ध्यान से समझते हैं। मेथड ये कहता है, सबसे पहले जब आपका पेपर स्टार्ट होगा, जब आप रीडिंग स्टार्ट करेंगे, उससे पहले आपकी स्क्रीन पर टोटल टाइम लिखा हुआ आता है। सो जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके सामने टोटल टाइम 32 मिनट्स का आया, तो 32 मिनट्स के इस टोटल टाइम को आपको सबसे पहले दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। इसको थोड़ा सा आराम से समझेंगे, कैलकुलेशन है मैथमेटिकल, तो थोड़ा सा आराम से समझें। 32 को दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया तो एक हिस्सा जो है वो 16 मिनट्स का निकल के आया। 16 मिनट का पार्ट वन है या हाफ वन है, और 16 मिनट्स का हाफ टू है। अब आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जो पहला हाफ है, 16 मिनट्स का जो पहला हाफ है, उसमें आपको जो पहले दो क्वेश्चन टाइप है उनको निपटाना है। पहले दो क्वेश्चन टाइप कौन से हैं, reading and writing fill in the blank, और दूसरा है एमसीक्यू मल्टीपल आंसर। इनके जो ये आठ नौ क्वेश्चंस हैं इनको निपटाना है आपको। अब थोड़ा सा ध्यान से समझे, जैसे ही आप अपना पहला क्वेश्चन टाइप खत्म करें, मतलब reading and writing fill in the blank को खत्म करें, तो तुरंत आपको टाइम को चेक करना है। आप जब स्टार्ट किया था तब 32 मिनट से काउंटडाउन चलता रहा, 31 रह गए, 30 रह गए, इस तरह से चला। जब आपने इन सबको खत्म कर दिया, reading and writing fill in the blank के सात क्वेश्चन आपने आराम से करे और आपने अपना टाइमर देखा और आपने देखा कि आपकी स्क्रीन पर अभी 18 मिनट दिखाए जा रहे हैं, 18 मिनट पेंडिंग है। आपको ये बात अच्छे से पता थी कि मेरे पास ये दोनों क्वेश्चन टाइप करने के लिए 16 मिनट थे, उनमें से मैंने 14 मिनट्स अभी कंज्यूम किए हैं, 32 में से 18 तो 14 मिनट कंज्यूम किए, मतलब दो मिनट अभी भी पड़े। तो वो जो बचे हुए दो मिनट हैं, जी बिल्कुल आप सही समझ रहे हो, बचे हुए दो मिनट किसके लिए, एमसीक्यू मल्टीपल आंसर के लिए। अब ये बात आप प्लीज अपने दिमाग में रखना कि एमसीक्यू मल्टीपल आंसर और एमसीक्यू सिंगल आंसर, ये दो ऐसे सेक्शन है जिनको कुर्बान करने के लिए आपको हमेशा तैयार रहना चाहिए। ये दो सेक्शन ऐसे हैं जो एक एक दो दो नंबर के हैं, और कोशिश करो कि कभी भी मौका पड़े तो इनको, इनकी बलि देने से, मैं मजाक में क्लास में कहता हूँ, इनकी बलि देने से घबराना मत। ये मत करना कि नहीं मैं ऐसे कैसे एक नंबर दो नंबर को जाने दूँगा, ये कुछ खास आपका फायदा नहीं करते, उल्टा नुकसान ही करते हैं। तो इनको जल्दी से जल्दी दफन कर देना इन सेक्शन को। दफन करने का मतलब कि क्लिक कर दिए किसी भी ऑप्शन पे एबीसीडी और विद इन टू सेकेंड्स, क्लिक करने के टू सेकेंड्स में आपने नेक्स्ट कर दिया, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब ये कैलकुलेशन यहाँ पे बताया 18 मिनट थे, you know कि दो मिनट एक्स्ट्रा है तो दो मिनट आपने इस पे लगा दिए। मान लो ये कैलकुलेशन कुछ इस तरह होती कि यहाँ पे 18 की जगह पर आपके पास बचे होते 13 मिनट्स, या फिर मान लीजिए 16, सॉरी हाँ 13 मिनट्स मान लीजिए बचे हैं। अब आपको पता है कि मुझे लगाने थे 16 मिनट, लेकिन मैं तीन मिनट एक्स्ट्रा लगा चुका हूँ इस पहले सेक्शन के ऊपर, रीडिंग एंड राइटिंग के ऊपर मुझे 16 मिनट से कम समय लगाना था एक्चुअली, इन दोनों के 16 मिनट थे, लेकिन मैंने अकेले पहले वाले पे 19 मिनट लगा दिए। अब अगर मैं मूर्खता, देखो अगर आप ये पूरा गेम जो मैं समझा रहा हूँ ये नहीं समझेंगे तो आप क्या करते हैं, बच्चे अक्सर क्या करते हैं, वो नादान है उनको पता नहीं, तो बच्चे अक्सर इस पे भी अभी दो मिनट और लगा देंगे, और आप ऑलरेडी तीन मिनट तो पहले लेट हैं, दो मिनट और लगा के आप पाँच मिनट लेट हो जाएँगे। और याद रखें कि पाँच मिनट की भरपाई आपसे हो नहीं पाएगी आगे जाके।
तो मैं थोड़ी सी समझदारी बरत के क्या करूँगा, इसको जल्दी से जल्दी क्विकली एमसीक्यू मल्टीपल आंसर एक सेकंड दो सेकंड में क्लिक किया और नेक्स्ट कर दिया, ताकि कम से कम मेरे पास इनफ टाइम बचे अगले सेक्शन को करने के लिए। आप देखेंगे कि अक्सर आपके पास यहाँ पे एक मिनट के आसपास का समय बचा होता है। मेरी जो मैंने मतलब चौदह पंद्रह एग्जाम का मेरा जो एक्सपीरियंस है वो ये है कि हर बार मेरे पास एक मिनट या सवा मिनट या डेढ़ मिनट एमसीक्यू मल्टीपल आंसर के लिए बचता है, हर बार ऐसे ही होता है। एंड ये कैलकुलेशन मेरी कभी फेल नहीं हुई, आज तक कभी कोई एग्जाम ऐसा नहीं हुआ कि ये फेल हुआ। कुछ बच्चे जो बहुत तेज हैं वो क्या करेंगे कि बत्तीस मिनट का टोटल टाइम था, जब reading and writing fill in the blank खत्म हुआ, उन्होंने टाइम देखा तो उनके सामने अभी भी जो टाइम पड़ा होगा बाईस मिनट पड़ा होगा। That means कि आपने इस पार्ट को बहुत तेजी से निकाल दिया। थोड़ा रुको, सब्र करो और देखो कि आप कहीं पीछे तो नहीं जा रहे हैं, कि ऐसा तो नहीं कि आप, आप समय से बहुत आगे बढ़ते जा रहे हैं, तेजी से जा रहे हैं। नो डाउट आपके पास यहाँ पे छह मिनट है एमसीक्यू मल्टीपल के लिए, लेकिन छह मिनट लगाने का तुक नहीं है, मैक्सिमम दो मिनट लगाएँ, मैं ये रिकमेंड करता हूँ। दो मिनट से ज्यादा समय इस पे लगाने का कोई फायदा नहीं है। अब बाकी बचे हुए सोलह मिनट में आप अच्छे से समझ गए होंगे मेरे ख्याल से, बाकी बचे सोलह मिनट में आपको ये बाकी के तीन सेक्शन को निपटाना है, reorder paragraph, reading fill in the blank and reading sorry MCQ single answer. अब सोलह होंगे या देखो ये डिपेंड करता है कि टोटल टाइम कितना है। कई बार तीस मिनट होगा टोटल टाइम, तो तीस मिनट का आप आधा करेंगे तो पंद्रह मिनट ऊपर वाले दोनों के लिए और पंद्रह मिनट नीचे वाले तीनों के लिए आएँगे। कई बार ऐसा होगा कि टाइम थर्टी फोर मिनट्स है तो सत्रह मिनट पहले वालों के लिए और सत्रह मिनट दूसरों के लिए आएँगे। अब इनमें भी हमें ऐसा नहीं करना कि आराम से आप कर रहे हैं, जितना टाइम लग रहा है उतना लगा रहे हैं। इसको थोड़ा कैलकुलेशन को समझेंगे, आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। सोलह मिनट को दो हिस्सों, सोलह मिनट के दो हाफ हमने बनाए। मेरे ख्याल से जहाँ भी डाउट हो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, बाकी डाउट होना नहीं चाहिए। तो पहले हाफ में तो आपने किया रीडिंग एंड राइटिंग, और दूसरा आपने इसी में कर दिया एमसीक्यू मल्टीपल आंसर। जो दूसरा हाफ है उसमें आपने तीन चीजें करनी है, एक तो करना है रीऑर्डर पैराग्राफ, एक करना है reading F I T V fill in the blank, and एक करना है एमसीक्यू सिंगल आंसर। अभी ये सोलह मिनट जो बचे हैं, इस सोलह मिनट को आगे फिर दो हिस्सों में डिवाइड करें, और ये कैलकुलेशन थोड़ा ध्यान से, कई बच्चे इसमें कंफ्यूज होंगे। सोलह मिनट का जो बचा है इसको दो हिस्सों में डिवाइड करा जाए तो ये कितना आया, आठ मिनट। अब इस आठ का हम कैलकुलेशन इस तरह से करेंगे, आठ मिनट में प्लस माइनस टू करना है आपको, प्लस और फिर माइनस और टू, ये करना है, ये थोड़ा ध्यान रखना। प्लस माइनस टू का मतलब कि एक हिस्से से दो मिनट कम हो जाएँगे और वो दो मिनट दूसरे हिस्से में जुड़ जाएँगे। इसका मतलब देखो आठ में से दो मिनट कम करो तो कितने हुए, छह मिनट, और दूसरे हिस्से में दो मिनट, आठ में से दो, आठ में दो जोड़ दो तो कितने हो गए, दस मिनट हो गए। तो यहाँ पे दो हिस्से बन गए, एक हिस्सा सिक्स मिनट का बना और एक हिस्सा जो है वो टेन मिनट्स का बना। ये जो सिक्स मिनट्स हैं, जो छोटा हिस्सा बनेगा माइनस टू करके बनेगा, that is for reorder paragraph, and जो बड़ा हिस्सा बनेगा that is for ये दोनों सेक्शन के लिए वन सेकेंड।
ओके, ये इस तरह से कैलकुलेशन करनी है, ये दोनों सेक्शन के लिए बड़ा हिस्सा रखना है। दैट इज टेन मिनट या अराउंड इतने बनेगा, हर बार देखना आप, टेन बनेगा या साढ़े नौ या साढ़े दस बन जाएगा, इतना बनता है एवरेज नाइन टू इलेवन के बीच में। और ये प्रैक्टिस में आप करके देखना तो इससे फायदा क्या, आप देखो रीऑर्डर पैराग्राफ मान लीजिए दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन आए, आपने रीऑर्डर पैराग्राफ में मान लीजिए आठ मिनट लगा दिए। Now you know very well कि मुझे छह मिनट दिए गए थे लेकिन मैंने दो मिनट एक्स्ट्रा लगा दिए, इसका मतलब मुझे थोड़ा सा क्विकली करना पड़ेगा, अपना टाइम मैनेज करके रखना पड़ेगा, क्योंकि एमसीक्यू सिंगल आंसर के लिए भी एक क्वेश्चन है एक नंबर का, बट स्टिल समय बचेगा तो कोई नुकसान तो है नहीं ना, हर्ज तो कुछ भी नहीं है, फायदा ही होगा अगर होगा तो। आई होप आपको ये समझ आया होगा कि कैसे टाइम मैनेज करना है। इससे फायदा ये है कि क्योंकि आप अपने टाइमिंग को तीन चार जगह पे अपने जो पूरी रीडिंग है उसमें चेक कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा सा बेहतर एक आइडिया हो जाएगा कि आप समय से पीछे तो नहीं जा रहे कहीं पे। और जो बच्चा इसको फॉलो करेगा ना, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि वो बच्चा कम से कम ये time management की वजह से अपना क्वेश्चन खराब करके नहीं आएगा, उसको पता होगा कि कैसे टाइम मैनेज करना और कैसे इसको अपने आगे कंटिन्यू करना है। So reading and writing, fill in the blank and MCQ multiple answer, इनका एक सेक्शन है। इसके बाद रीऑर्डर पैराग्राफ के ऊपर भी चेक करना है, एंड इसके बाद आपको अगली बार टाइम चेक करना है जब आप reading fill in the blank कर लेंगे। देखो reading fill in the blank के बाद तो टाइम जितना बचा वो आपको एमसीक्यू के ऊपर देना ही पड़ेगा। तो कुल मिला के तीन या चार ऐसी जगह है जहाँ पे आप टाइम चेक कर रहे हैं। इसके बाद भी कर रहे हैं, रीडिंग एंड राइटिंग के बाद भी हो रहा है टाइम चेक, अगर आप देखें यहाँ पे भी हुआ, यहाँ पे भी हुआ, रीऑर्डर के बाद भी कर रहे हैं और यहाँ पे भी कर रहे हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए आपके पास टोटल टाइम जो है, एक एग्जांपल थर्टी सिक्स मिनट्स है, जस्ट एक रैंडम, इतना नहीं होगा मुझे पता है, रैंडम एग्जांपल थर्टी सिक्स का एक हाफ आया अठारह मिनट का, दूसरा हाफ भी कितने का आया अठारह। पहले अठारह मिनट में क्या करना है, रीडिंग एंड राइटिंग और दूसरा एमसीक्यू करने हैं। तो first eighteen minutes are for these two. इसके बाद जो अगले अठारह मिनट बचे उसको आप प्लस माइनस टू वाला करना, तो अठारह में से दो से भाग दो तो नौ आया, नौ में से एक बार दो कम कर दो और दूसरी बार नौ में दो जोड़ दो, तो जब नौ में से दो कम करोगे तो कितना आएगा सात, नौ में दो जोड़ोगे तो कितना आएगा अठारह, सॉरी ग्यारह। तो ये जो सात मिनट है, these seven minutes are for reorder paragraph, and ये जो इलेवन मिनट्स हैं ये है reading fill in the blank के लिए। ये मेथड कभी फेल नहीं होता, ये मेथड आज तक कभी फेल नहीं हुआ, और हर बार आप देखेंगे कि विद इन फाइव टेन सेकेंड आगे पीछे होता है। ये इतना परफेक्टली काम करता है। मैं पिछले लगभग चार पांच महीने से मैं कम से कम तीस से चालीस अपने जो ऑफिशियल मॉक टेस्ट हूँ वो मैं इस मेथड से दे के देख चुका हूँ, और ये मेथड हर बार मेरे लिए इतना परफेक्टली फिट बैठता है कि मेरे पास लास्ट में एक मिनट दो मिनट बच जाते हैं एमसीक्यू सिंगल आंसर के लिए। सो दैट वाज इट। मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ी समस्या जो है रीडिंग में time management की, उस समस्या को दूर करने वाला एक छोटा सा वीडियो है। आई होप कि आप सब यहाँ से कुछ सीखेंगे इंपॉर्टेंट। ऐसी और कुछ और इम्पोर्टेंट कुछ इंटरेस्टिंग पीटीई के बारे में वीडियोस देखने के लिए प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। काफी हमें जो यूट्यूब हमें जो देता है फीडबैक, उसमें हमें पता चलता है कि मोस्ट ऑफ द जो व्यूअर्स हैं वो वो हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा।
तो इन केस आपको लगता है कि वीडियो आपको ढूंढ के ना देखनी पड़े, वीडियो अपने आप आपके सामने आए, तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें। पीटी की जर्नी में ये एक अच्छा स्टेप होगा आपके लिए। फिलहाल एक बार थैंक यू वेरी मच। कोई डाउट हुआ तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में लिखें। मुझे पता आप सबका एक कमेंट पक्का आने वाला कि रीडिंग के जो मेथड्स हैं उनके ऊपर क्या वीडियो होगी या कैसी वीडियो है, तो वो वीडियो में उनका बहुत सारा पार्ट तो हम ऐसे शेयर नहीं कर सकते ओपनली, क्योंकि वो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो स्टूडेंट ऑलरेडी इनरोल्ड है। बट कुछ पार्ट जो मुझे लगता है कि सबकी बेटरमेंट के लिए है, वो पार्ट हम डेफिनेटली इसमें शेयर करेंगे। Thank you very much everyone, have a good day.